हलो फ्रेंड्स मैं आज आपके लिए लाई हूँ ये शोटर सा फ्लॉवर कर डिजाइन जिसे आप बच्चों की फ्रॉप में लगा कर इस्तेमाल कर सकते हैं आए देखें ये किस तरह से बनके त्यार होता है देखें सबसे पहले इस तरह से एक फंदा बना लेंगे इसके बाद आप छे चैन बनाएंगे एक दो तीन चार पांच छे और देखें इसमें लाके इस तरह से बांग देंगे एक चैन लेंगे अक्का कर लेंगे मारा सर्कल इस तरह से बनके त्यार हुआ है अब आप इस सर्कल में से इस तरह से अच्छा बनाएंगे एक बारा बार कच्छा बनाएंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस ग्यारा और ये बारा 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 हमने इस तरह से बना के त्यार कर लिया है अब आप इसमें इसे बान देंगे इस तरह से अब यहाँ पे आप आठ चैन बनाएंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ आठ चैन बनाने के बाद यहाँ पकड़ लें और तीन चैन बनाएं एक दो तीन और ये यहाँ पर इस तरह से इसको बान देंगे अब यहां से एक, दो, तीन, चार चार बार लपेटेंगे और देखें पहली चैन में से इस में से इस तरह से निकालेंगे और बांदते वे उपपर आएंगे एक, दो, दो दो बांदेंगे तीन, चार और पांच पाँच बार में बांदते हुए उपपर आएंगे अब आपने यहां पहले चार बर लपेटा था अब तीन बर लपेटेंगे एक दो तीन और इसी चैन में इस तरह से डालके दो दो बांदते हुए उपपर आएंगे देखें अब आप एक दो बार लपेटेंगे और इसी चैन में इस तरह से दो दो बांदते हुए उपपर आएंगे अब एक बार लपेटेंगे और इस तरह से दो दो बांदते हुए उपपर आएंगे अब यहाँ पर इस तरह से चले लेंगे और आखरी में यहाँ इस तरह से हम बान देंगे अब यहाँ देखें एक दो यहाँ से एक दो दूसरे खाने में आएंगे इस तरह से फंदा उठा लेंगे और हम जैसे हमने इस पत्ते को बनाने में किया उसी तरह फिर से repeat करेंगे यहाँ पे 8 chain बनाएंगे 8 chain बनाने के बाद यहाँ देखें इस तरह पकड़ लें और 3 chain बनाएं एक, दो, तीन तीन चैन बनाने के बाद यहाँ से इस तरह से इसको बांदेंगे अब यहाँ पर एक, दो, तीन, चार चार बर लपेटने के बाद देखें पहली इस पहली चैन में इस तरह से डालेंगे और दो-दो बांदे वे उपर आएंगे एक, दो दो बानेंगे, दो, तीन, चार, पांच, पांच बार में यह हमने बान दिया है, अब एक, दो, तीन बार लपेटेंगे, और इस तरहें दो दो बानते वे उपर आएंगे अब एक, दो बार लपेटेंगे, और दो दो बानते वे उपर आएंगे अब एक बरला पेटेंगे और इसी चैन में डालेंगे और दो-दो बांगते वे उपपर आएंगे अब इसमें इस तरह से अच्छा ले लेंगे और अब आखरी में यहाँ इस फंदे को इस तरह से बांदेंगे अगे आएंगे एक दो इसमें इस तरह डालेंगे और यहाँ पे यह फंदा इस तरह से बांदेंगे देखे हमारा इस तरह से यह पत्ता बनके कंप्लीट हो गया है इसी तरह से हमने जैसे दो बनाए हैं यहाँ पे हम सरकल वाइज में छे पत्ते बनाएंगे इसी तरह तरीके से चार पत्ते और बनाएंगे मैं पूरा कंप्लीट करने के बाद फिर दिखाती हूँ आपको कैसे देखे फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर पूरे पत्ते बना के त्यार कर लिये हैं आखरी में आख यहाँ से इस तरह से इस तरह से बनाएंगे देखें और आप इसमें चाहें तो बीच में एक मोती भी लगाने अगर मेरा यह वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें कमेंट्स करें जासे जादा शेयर करें थेंक यू परेंट्स झाल